नमस्कार दोस्तों, ocn network में आपका स्वागत है। आपको याद है ना, अभी 18 या 19 मई को दिल्ली की मेट्रो ट्रेन के कुछ स्टेशनों पर और ट्रेन के भीतर भी, बोगी के भीतर भी कुछ बातें लिखी गई थी अरविंद केजरीवाल के बारे में। दिल्ली छोड़ दो, वो तीन थप्पड़ याद है ना, और कुछ इस तरह की बातें लिखी गई थी। तो आम आदमी पार्टी की तरफ से संजय सिंह ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस को जरा आप यूट्यूब पर या सोशल मीडिया मंचों पर निकाल करके फिर से जरा सुनिए। इन्होंने कहा था कि भारतीय जनता पार्टी और पीएमओ यानी प्रधानमंत्री का ऑफिस अरविंद केजरीवाल के जेल से बाहर आने से इतने बौखला गए हैं कि अब वो उन पर अटैक करवाने और उन्हें जान से मरवाने की साजिश रच रहे हैं। ये किसी पॉलिटिकल पार्टी के नेता का, राज्यसभा के सदस्य का आपको जिम्मेदार भरा बयान लगता है कहीं से भी? कोई जांच नहीं, कोई पड़ताल नहीं, कोई तब तक एफआईआर भी नहीं और किसी भी तरह की कोई इन्वेस्टिगेशन नहीं, किसी नतीजे पर कोई एजेंसी नहीं पहुंची। लेकिन ये लोग तुरंत नतीजे पर पहुंच गए कि अगर नारे लिखे गए हैं, अगर धमकियां लिखी गई हैं मेट्रो स्टेशन की दीवार पर और मेट्रो स्टेशन के भीतर, तो ये किसी और ने नहीं बल्कि प्रधानमंत्री कार्यालय ने लिखवाए हैं और भारतीय जनता पार्टी ने लिखवाए हैं। ये सब क्यों हो रहा है? और ये प्रकरण इसलिए मैंने शुरू में ही उठाने की सोची है क्योंकि जिसने वो सब कर्मकांड किए थे, धमकी दी थी या जो भी कुछ लिखा हुआ था बोगी के भीतर, वो लिखने वाला आदमी पकड़ा गया है। और ये कौन है ये सब लिखने वाला?
ये एक बरेली का रहने वाला है, किसी बैंक में काम करता है, नोएडा में किसी सिलसिले में आया था और यहाँ आकर के अलग-अलग जगहों पर जाकर के और मेट्रो के भीतर भी इसने ये सब लिख दिया था। ना इसका भारतीय जनता पार्टी से कोई लेना देना है, ना पीएमओ से इसका कोई वास्ता दूर-दूर तक का भी है। लेकिन उन्होंने तुरंत बिना कुछ सोचे समझे प्रेस कॉन्फ्रेंस कर डाली। आपको याद होगा जब ये जेल से आए थे, लोकनायक सर जी, जिनको बहुत सारे नाम दिए गए हैं, कोई घुंघरू सेठ कहता है, और ये सब नाम क्यों पड़े हैं? क्योंकि इनकी शुरू से नेचर रही है, इनके प्रवक्ताओं की भी ट्रेनिंग ऐसी ही इन्होंने कराई है कि कोई भी एक मुद्दा लो, उसे इतना तूल दो, इतना चने के झाड़ पर चढ़ा दो कि साहब मीडिया को लगे कि वाह क्या हेडलाइन लगी, हाथ लगी है, और फिर वो उसको अपना बजाते रहें, चलाते रहें, और उस पर फिर शाम को बैठ कर के स्टूडियो में चर्चा भी हो, संवाददाताओं की भी वो जो है वॉइस ओवर लें। एक राजनीति का अलग तरह का प्रोपेगेंडा और तरीका अरविंद केजरीवाल का। अभी इन्होंने बाहर निकलते ही कहा कि साहब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 75 साल के होते ही रिटायर हो जाएंगे और इस चुनाव में तो ये अमित शाह को प्रधानमंत्री बनवाने के लिए वोट मांग रहे हैं। एक और शिगुफा छोड़ा कि जैसे ही ये चुनाव निपटेंगे उसके 2 महीने के भीतर योगी आदित्यनाथ को मुख्यमंत्री पद से हटा दिया जाएगा, क्योंकि इससे पहले शिवराज पाटिल को भी हटा दिया गया, वसुंधरा राजे को भी हटा दिया गया, डॉक्टर रमन सिंह को भी, और पता नहीं कितने नाम इन्होंने ले दिए। और इस सब के पीछे मसला क्या था, इनके दिमाग में क्या था कि भारतीय जनता पार्टी के भीतर एक अंतरकलह शुरू कराई जाए, मतभेद शुरू कराए जाएं, असुरक्षा का भाव पैदा किया जाए, मतदाताओं को भ्रमित किया जाए कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अब 5 साल नहीं रहेंगे, जैसे ही 75 साल होंगे सितंबर 2025 में वो अपनी जगह अमित शाह को बैठा करके शायद हिमालय के लिए निकल जाएंगे। कुछ इस अंदाज में इन्होंने बातें की।
लेकिन इस बात की इंतहा हो गई है जिस पर अब चर्चाएं चल रही हैं कि क्या हताशा इतनी सिर चढ़कर चढ़ कर के बोल रही है कि आप कुछ का कुछ फैलाएंगे। आज हम 22 मई को बात कर रहे हैं, 23 और 24 मई, ये बस आज, कल और परसों का दिन है। 25 मई को दिल्ली में वोट पड़ने हैं और उससे पहले आतिशी मार्लेना आती हैं प्रेस कॉन्फ्रेंस करने के लिए और वो क्या कहती हैं कि साहब बीजेपी दिल्ली में सातों सीटें हार रही है, इससे परेशान बीजेपी ने दिल्ली में आप और अरविंद केजरीवाल के खिलाफ साजिश रचना शुरू कर दिया। 25 मई को होने वाले मतदान से पहले भाजपा ने आप और दिल्ली के लोगों को परेशान करने के लिए एक नई साजिश रची है। इस साजिश के तहत भाजपा ने अपनी हरियाणा सरकार के माध्यम से दिल्ली को मिलने वाला यमुना का पानी रोका जा रहा है। एक जांच में पता चला है कि हरियाणा सरकार दिल्ली में मिलने वाले यमुना के पानी को रोक रही है। अब पहले तो ये यही श्योर हो ले कि ये अरविंद केजरीवाल के खिलाफ साजिश रच रहे हैं, आम आदमी पार्टी के खिलाफ साजिश रच रहे हैं या दिल्ली के लोगों के खिलाफ साजिश रच रहे हैं। और मतदान से ठीक दो दिन पहले इस तरह की बातें करने के पीछे का इनका मकसद क्या है, मतलब कहना क्या चाहती हैं और क्या ये आपको तर्क संगत लगता है या केंद्र में बैठी हुई जो भारतीय जनता पार्टी की सरकार है वो इतनी बुद्धिहीन है कि अगर यमुना से कोई पानी रोका भी जा रहा होगा तो वो चुनाव मतदान से ठीक पहले एक मौका इनको देंगे। दूसरे, गर्मी का मौसम है, गर्मी में जल स्तर वैसे ही कम हो जाता है और ये हर साल का इनका रोना रहता है। लेकिन किस किस तरह की बातें की जा रही हैं और क्यों की जा रही हैं, ये अपने आप में सवाल है बहुत बड़ा, जिसका जवाब इनके पास भी नहीं होगा। अब आते हैं जो स्वाति मालीवाल के साथ मारपीट कांड हुआ, उसमें स्वाति मालीवाल के कुछ ट्वीट इधर आए हैं और उन्होंने खुलकर के अरविंद केजरीवाल और इनकी पूरी ट्रोल आर्मी पर गंभीर एलिगेशन लगाए हैं। जब वो अमेरिका में थी अपनी बहन की बीमारी के सिलसिले में उनकी देखभाल के लिए, तब के इन्होंने अमेरिका से कुछ फुटेज मंगाए हैं। टेस्ला की किसी गाड़ी में बैठ करके कहीं स्वाति मालीवाल जा रही होंगी और किसी आम आदमी पार्टी के ही उनके समर्थक ने कोई वीडियो बनाया। स्वाति मालीवाल का कहना ये है कि साहब, ये सबको मैसेज भेजे जा रहे हैं, जो स्वाति मालीवाल के करीबी हैं, जो रिश्तेदार हैं या जो आम आदमी पार्टी के उनके करीबी लोग हैं, कि अगर आपके पास स्वाति मालीवाल से रिलेटेड कोई भी पर्सनल वीडियो है तो उसको भेजो ताकि उसको वायरल किया जा सके और इनको बदनाम किया जा सके। ये वो वीडियो है जिसका मैंने केवल ये स्नैप लिया है, जिसमें ये टेस्ला की एक गाड़ी में बैठ करके कहीं जाने वाली हैं और ये तब का वीडियो बनाया गया है और चलवाया गया है, कुछ मीडिया के पार्ट में चलवाया गया है। और ये कहा गया है कि देखो, कहने को तो अपनी बहन के इलाज के सिलसिले में मुंबई गई, वहाँ अमेरिका गई थी और किस तरीके से ये टेस्ला की महँगी गाड़ियों में यात्रा कर रही हैं। मतलब अगर कुछ भी नहीं है आपके पास कहने को तो आप कुछ भी उड़ाइए और मीडिया के एक पार्ट में चलवाइए। ये स्वाति का एक मैसेज आया है। वो कह रही हैं, कल पार्टी के एक बड़े नेता का फोन आया, उसने बताया कि कैसे सब पर बहुत ज्यादा दबाव है, स्वाति के खिलाफ गंदी बातें बोलनी है, उसकी पर्सनल फोटोज लीक करके उसे तोड़ना है। ये बोला जा रहा है कि जो उसको सपोर्ट करेगा उसको पार्टी से निकाल देंगे। किसी को पीसी करने की और किसी को ट्वीट्स करने की ड्यूटी मिली है। किसी की ड्यूटी है अमेरिका में बैठे वॉलंटियर्स को फोन करके मेरे खिलाफ कुछ निकलवाना है। आरोपी के कुछ करीबी बीट रिपोर्टर्स की ड्यूटी है कुछ फर्जी स्टिंग ऑपरेशन बनाकर लाओ, तुम हजारों की फौज खड़ी कर दो, अकेले सामना करूँगी क्योंकि सच मेरे सामने है। मुझे इनसे कोई नाराजगी नहीं है। आरोपी बहुत शक्तिशाली आदमी है, बड़े से बड़ा नेता भी उससे डरता है, किसी की हिम्मत नहीं उसके खिलाफ स्टैंड ले पाए। मैं किसी से उम्मीद भी नहीं करती। दुख इस बात का लगा कि दिल्ली की महिला मंत्री कैसे हँसते मुस्कुराते हुए पार्टी की। और आगे इन्होंने लिखा है कि मैं मैंने अपनी स्वाभिमान की लड़ाई शुरू की है, इंसाफ मिलने तक लड़ाई लड़ती रहूँगी। इस लड़ाई में मैं पूरी तरह अकेली हूँ, पर हार नहीं मानूँगी।
ये ट्रेंड ट्रैकर पर है। पार्टी के सभी लोगों को फोन करके बोला जा रहा है, स्वाति की कोई पर्सनल वीडियो है तो भेजो, लीक करनी है। और अभी हाल में सौरभ भारद्वाज का एक ट्वीट आया था और इन्होंने ये कहा था कि साहब ये जो मार पिटाई में अपने बटन टूटने की बात कर रही हैं, तो बटन तो उसमें थे ही नहीं, इस तरह की बातें इन्होंने कही। तो जो वंदना है, वंदना सिंह ने इनको भी जवाब दिया, एक अतुल अग्रवाल है उनको भी जवाब दिया। और ये वंदना इनकी करीबी हैं स्वाति मालीवाल की। उन्होंने लिखा है कि मंत्री सौरभ जी, स्वाति जी की फोटो जूम करके कह रहे हो बटन थे ही नहीं। लीजिए एक और फोटो उसी कपड़े में, शायद इसमें आपको बटन बंद दिख जाएं। वैसे औरतों के कपड़ों और बटन से ध्यान हटाएं और काम पर लगाएं। आपसे इस लेवल तक गिरने की उम्मीद नहीं थी। और ये उन्होंने जो है ट्वीट किया। सुधांशु त्रिवेदी का एक बयान आया है और उन्होंने ये कहा है कि अरविंद केजरीवाल वही नेता हैं जो कहते थे कि मैं तो तीन कमरे के घर में रहूंगा और मेरा घर 24 घंटे खुला रहेगा, और आज अपने शीश महल में ऐसे बैठे हैं, अपनी सांसद से कहते हैं कि अपॉइंटमेंट नहीं था तो नहीं मिलूंगा। आपकी पार्टी में कुछ 10-11 तो सांसद हैं, 2-3 सांसद बचते हैं जो आपसे मिलना चाहते हैं। अपॉइंटमेंट नहीं था तो वो अंदर कैसे पहुंची? विभव कुमार अंदर थे जो आज किसी पद पर नहीं है, क्या उनका अपॉइंटमेंट था? और गोवा के मुख्यमंत्री का भी एक बयान आया है। उन्होंने ये कहा है कि प्रमोद सावंत ने कि मैं दिल्ली में लोगों से मिलता हूं, वे मुझसे पूछते हैं कि 9 दिनों में स्वाति मालीवाल मामले में दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल कुछ क्यों नहीं बोल रहे हैं। अरविंद केजरीवाल का चुप बैठना सब कुछ बता देता है। ये अब दिल्ली विरोधी, महिला विरोधी पार्टी बन गई है। संजय सिंह जब प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं और वे कबूल भी लेते हैं कि मालीवाल के साथ उत्पीड़न हुआ है, 3 दिनों के बाद विभव कुमार को अरविंद केजरीवाल अपनी गाड़ी में लखनऊ लेकर जाते हैं। अगर इस मामले में विभव कुमार की भागीदारी नहीं है तो उन्होंने अपने फोन को फॉर्मेट क्यों किया? मुख्यमंत्री आवास से सीसीटीवी फुटेज गायब करना, विभव कुमार को वहां पर छिपा कर रखना, ये दर्शाता है कि इस मामले में विभव कुमार का ही हाथ है।
स्वाति मालीवाल का भी एक कोट है, एक ट्वीट है, किसी दौर में हम सब निर्भया को इंसाफ दिलाने के लिए सड़क पर निकलते थे, आज 12 साल बाद सड़क पर निकले हैं ऐसे आरोपी को बचाने के लिए जिसने सीसीटीवी फुटेज गायब किए और फोन फॉर्मेट किया। काश इतना जोर मनीष सिसोदिया जी के लगाया होता, वो यहाँ होते और शायद तब मेरे साथ इतना बुरा नहीं होता। कई तरह के ट्वीट इधर स्वाति मालीवाल कर रही हैं और मैं तो यही कहूँगा कि थोड़ा देर से कर रही हैं। अगर पहले ये अपनी मारपीट के बारे में खुलासा कर देती तो शायद यहाँ तक ये नौबत नहीं आती, इनकी इतनी हिम्मत नहीं पड़ती। और मैंने ये शीर्षक क्यों लगाया कि अरविंद केजरीवाल को ये तो पता है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कब रिटायर होंगे और किसको प्रधानमंत्री बनाने वाले हैं, योगी आदित्यनाथ को कब हटाया जाने वाला है, इनको दूसरी पार्टियों के बारे में तो सब पता है, लेकिन इनके सरकारी आवास में, सीएम हाउस में इनके निजी सचिव किस महिला सांसद के साथ ड्राइंग रूम में मारपीट कर रहे हैं, इनको ये पता नहीं है। इनको ये पता है कि मंगल ग्रह पर कहाँ-कहाँ पानी है, लेकिन ये पता नहीं है कि हमारे घर के ड्राइंग रूम में क्या हो रहा है। और जब ये रिहा किए गए थे तो सुप्रीम कोर्ट ने क्या शर्तें लगाई थी इन पर? एक शर्त थी, एक तो पचास हजार के निजी मुचलके पर इनको जमानत मिली, दूसरे ये शर्त लगाई गई थी कि मुख्यमंत्री दफ्तर नहीं जाएंगे और दिल्ली सचिवालय भी नहीं जाएंगे। तीसरा ये कि बिना उपराज्यपाल की अनुमति के किसी फाइल पर साइन नहीं करेंगे। चौथी ये कि शराब नीति घोटाले में अपनी भूमिका को लेकर कोई टिप्पणी नहीं करेंगे और किसी गवाह से संपर्क नहीं करेंगे। क्या ये पालन कर रहे हैं सुप्रीम कोर्ट के इस इन दिशा निर्देशों का? जवाब है नहीं कर रहे हैं। ये लगातार शराब घोटाले पर बोले हैं, ये अपनी भूमिका पर भी बोले हैं। इन्होंने ये भी कहा है कि ये चवन्नी नहीं मिली है और हम पर आरोप लगाए जा रहे हैं, हमको जेल में डाला जा रहा है। अब सुप्रीम कोर्ट को सोचना है कि उन्होंने जिस विश्वास पर अरविंद केजरीवाल को बाहर भेजा था, क्या वो विश्वास इन्होंने बहाल रखा है या उसे तोड़ दिया है। अभी के लिए इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको ये चैनल और इसके कंटेंट पसंद आ रहे हैं तो लाइक करें, कमेंट करें, वीडियो को शेयर भी करें। अभी तक अगर आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगे बेल आइकॉन को दबा दें ताकि आगे आने वाले वीडियो और उनके नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।